अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel cook with Samina and vlogs. तो मैं फिर से हाज़िर हूँ आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार सी एक चाइनीज़ रेसिपी लेकर, जिसको हम कहते हैं Hakka noodles. सबकी फेवरेट होती है, तो फटाफट बनाते हैं इसको। चलें, तो ये देखें, ये मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें लगभग एक से डेढ़ लीटर पानी मैंने ऐड कर दिया है, साथ में हाफ़ टी स्पून सॉल्ट और वन टेबल स्पून मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। ठीक है जी, अब हमें ना इसमें अच्छे से एक बॉयल आने देना है। तो ये देखें, ये बॉयल आना स्टार्ट हो गया था। अब मैंने ले लिया है हाफ़ पैकेट Noodles, तो मैं वो उसमें ऐड कर दूँगी। ये देखें, इसको मैंने ना तोड़ना नहीं है, इसको हमने ऐसे ही पूरा पूरा पानी के अंदर कर देना है और जैसे जैसे ये सॉफ्ट होता जाएगा हम फोक के हेल्प से ना इसको नीचे करते जाएंगे। तो देखें, इस तरह से हम इसको फोक की हेल्प से पूरा पानी में इसको हम डिप कर देंगे और इसको अच्छे से फोर टू फाइव मिनट्स के लिए हम बॉईल कर लेंगे। हमें इसे पूरा कुक नहीं करना है, हमने इसको कुक करना है सेवेंटी टू एटी परसेंट। क्या होगा ना कि अगर हम फुल कुक कर लेंगे तो ये चिप चिपे से हो जाएंगे, वो उसमें मज़ा नहीं आता है खाने में। तो हमने जो हमारी Noodles रखनी है वो खिली खिली सी रखनी है, तो एक दाना रहने तक हमने इसको अच्छे से कर लेना है बॉईल। ठीक है, तो अब हमने इसको निकाल लिया था स्ट्रेनर में जब ये बॉईल हो गया था, और ऊपर से ऐड कर दिया था ठंडा ठंडा पानी, जिससे जिसका कुकिंग प्रोसेस है ना वो वहीं पे रुक जाए और हमारी जो Noodles है ना वो ओवर कुक ना हो जाए। ठीक है जी, तो ठंडे ठंडे पानी से हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं कि हमारे जो Noodles हैं वो कितने खिले खिले से हैं, बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं हैं। तो जी शुरू करते हैं। मैंने ले लिया है पैन में दो टेबल स्पून ऑयल, उसमें ऐड कर दिया है वन टेबल स्पून लहसुन और हाफ़ टेबल स्पून मैंने गार्लिक, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। अब मैं इसको अच्छे से सौटे कर लूँगी, ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ टेन टू फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए हमने इसको सौटे करना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी वेजिटेबल्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी ऑनियन। ऑनियन मैंने ये हाफ़ ऑनियन ली है, इसको अब मैं थोड़ा सा सौटे कर लूँगी, ज़्यादा नहीं करना है, इसे कैरामलाइज होने तक नहीं करना है हमने, इसको सिर्फ हार्डली एक मिनट के लिए सौटे करना है, ज़्यादा नहीं करिएगा वरना क्या होगा ना, जो वेजिटेबल्स की क्रंचीनेस होती है ना वो ख़त्म हो जानी है आपकी। तो ये देखें, ये हमने ऐड कर दी है ऑनियन। अब हम इसमें ऐड कर देंगे गाजर, साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। जो गाजर है ये मैंने एक स्मॉल साइज़ की गाजर थी, उसको बारीक लंबा लंबा चॉप कर लिया था। साथ में मैंने एक स्मॉल साइज़ की ही कैप्सिकम थी, शिमला मिर्च थी, वो इसमें मैंने ऐड कर दी। अब इसको मुझे ज़्यादा नहीं करना है, मैं सिर्फ इसको थ्री मिनट्स के लिए अच्छे से सौटे करूँगी। अब ये अच्छे से सौटे हो गई थी। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है हाफ़ कप पत्ता गोभी, जिसको बारीक चॉप कर लिया था, और साथ में जो ऑनियन के बल्ब्स होते हैं ग्रीन कलर के जो ऑनियन होते हैं, हरे वाले ऑनियन, उनके जो छोटे छोटे से बल्ब होते हैं उनको मैंने बारीक चॉप करके वो इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहें तो स्टार्टिंग में भी इसको ऐड कर सकते हैं। अब जब हमारी सारी वेजिटेबल सौटे हो गई थी तो हमने इसमें ऐड कर दिया हमारे Noodles.
और अब हम अच्छे से Noodles को एक मिनट के लिए वेजिटेबल्स के साथ कुक कर लेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करते हुए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे सॉसेस। सबसे पहले इसमें जाएगा one tablespoon dark soya sauce, light हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून मैंने इसमें ऐड किया है ग्रीन चिली सॉस। साथ में मैं इसमें डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून काले मिर्च पाउडर और साथ में जाएगा हाफ़ टी स्पून नमक। नमक का ध्यान रखें क्योंकि जो सॉसेस हमने ऐड किए हैं उसमें भी नमक होता है। और साथ में मैंने इसमें ऐड कर दिया है टू टेबल स्पून सॉस। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए जी, तो अब हम सबको कर लेते हैं अच्छे से mix, mix mix and mix. ठीक है, क्योंकि मिक्स करेंगे तभी सारे सॉसेस ना अच्छे से अंदर तक समा जाएंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे विनेगर और इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एंड में इसमें जाएगा हरा प्याज। ये Noodles में बहुत ही यमी लगता है तो आप ऐड करें, ना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जो हमारे Noodles हैं यमी से ना वो बन के रेडी हो चुके हैं। अब हम इसको कर लेते हैं डिश आउट। ये देखें हमारे Noodles कितने मज़े के लग रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आई है ना रेस्टोरेंट स्टाइल Hakka noodles की, तो इसको ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलें। साथ में नीचे जो बेल नोटिफिकेशन है ना उसको भी प्रेस कर दें। और आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया हमारी वीडियोस देखने के लिए।